dictation start होगा पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। तलाकशुदा मुस्लिम महिलाओं के लिए गुजारा भत्ता संबंधी सर्वोच्च न्यायालय का फैसला ऐतिहासिक है। विराम। न्यायालय ने कहा है कि हर महिला को गुजारा भत्ता पाने का अधिकार है कॉमा चाहे वह किसी भी धर्म की हो। विराम। दरअसल कॉमा अभी तक मुस्लिम पर्सनल कानून के तहत तलाकशुदा महिलाओं का गुजारा भत्ता तय होता था। विराम। शरीयत कानून के मुताबिक इद्दत की अवधि तक ही तलाकशुदा महिला को गुजारा भत्ता दिया जा सकता है। विराम। इद्दत यानी तीन महीने की वह अवधि कॉमा जिसमें महिला किसी दूसरे के साथ विवाह नहीं कर सकती। विराम। मगर सर्वोच्च न्यायालय ने भारतीय दंड संहिता की धारा 125 को सभी महिलाओं पर समान रूप से लागू करार देते हुए कहा कि इद्दत के बाद भी महिलाएं गुजारा भत्ते का दावा कर सकती हैं। विराम। हैदराबाद उच्च न्यायालय ने एक मामले में फैसला दिया था कि पति अपनी तलाकशुदा पत्नी को गुजारा भत्ता दे। विराम। उसी फैसले को पति ने सर्वोच्च न्यायालय में चुनौती दी थी। विराम। उसकी दलील थी कि मुस्लिम महिला विवाह विच्छेद पर अधिकारों का संरक्षण अधिनियम कॉमा उन्नीस सौ छियासी के चलते कॉमा तलाकशुदा मुस्लिम महिला दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 125 के तहत गुजारा भत्ता नहीं ले सकती। विराम। मगर सर्वोच्च न्यायालय ने स्पष्ट कर दिया कि धर्मनिरपेक्ष कानून पर यह धारा आरोपित नहीं की जा सकती। पैरा। मुस्लिम महिलाओं के गुजारा भत्ता संबंधी विवादों पर पहले भी अदालतें सहानुभूति पूर्वक विचार कर चुकी हैं। विराम। करीब दो वर्ष पहले इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने फैसला दिया था कि तलाक के बाद महिला को पति से गुजारा भत्ता पाने का पूरा हक है। विराम। मद्रास उच्च न्यायालय ने स्पष्ट कह दिया था कि शरीयत काउंसिल कोई अदालत नहीं है।
और न उसे कानून बनाने का हक है कॉमा तलाकशुदा औरतों को अपने पहले शौहर से गुजारा भत्ता मिलना ही चाहिए विराम। इसी साल बम्बई उच्च न्यायालय ने कहा कि तलाकशुदा महिला अगर दूसरी शादी कर लेती है कॉमा तब भी वह अपने पहले पति से गुजारा भत्ता मांग सकती है विराम। सर्वोच्च न्यायालय ने उन तमाम फैसलों पर अपनी मुहर लगा दी है विराम। मुस्लिम महिलाएं तीन तलाक और गुजारे भत्ते की परंपरा के कारण सदियों से अत्याचार सहन करती आ रही हैं विराम। तीन तलाक के विरुद्ध कानून बन जाने से उन्हें काफी राहत मिली विराम। अब तलाक के बाद दूसरे धर्मों की महिलाओं की तरह ही गुजारा भत्ता पाने का कानून स्थापित हो जाने के बाद उन्हें बड़ी राहत मिलेगी विराम। सर्वोच्च न्यायालय के ताजा फैसले के बाद जो महिलाएं गुजारा भत्ते के लिए पहले नहीं करती थी कॉमा वे भी दावा पेश करेंगी पैरा। भारतीय समाज में आज भी अधिकतर महिलाएं विवाह के बाद अपने पति पर निर्भर हैं विराम। अगर किन्हीं स्थितियों में पति उन्हें छोड़ देता है कॉमा तो उनका भरण पोषण मुश्किल हो जाता है विराम। जिन महिलाओं के कंधों पर बच्चों को पालने कॉमा पढ़ाने लिखाने का बोझ है कॉमा उन पर तो जैसे मुसीबतों का पहाड़ ही टूट पड़ता है विराम। बहुत सारी तलाकशुदा मुस्लिम औरतें दोबारा शादी नहीं कर सकती विराम। इसलिए केवल इद्दत तक गुजारा भत्ता पाने से उनके जीवन की मुश्किलें दूर नहीं हो पाती विराम। फिर कॉमा जो महिलाएं दूसरा विवाह कर भी लेती हैं कॉमा जरूरी नहीं कि उससे उनके बच्चों का उचित भरण पोषण हो ही जाए विराम। असल सवाल है कि किसी महिला को केवल धर्म के आधार पर दूसरी महिलाओं से अलग क्यों माना जाना चाहिए विराम। एक नागरिक के तौर पर हर महिला को समान अधिकार मिलना चाहिए विराम। इस दृष्टि से सर्वोच्च न्यायालय का ताजा फैसला एक कल्याणकारी राज्य के कर्तव्यों के अनुकूल और सराहनीय है पैरा। तमाम सरकारी दावों के बावजूद।
देश में सड़क दुर्घटनाएं कम नहीं हो पा रही है। विराम। आए दिन बड़े सड़क हादसों की खबरें आ जाती हैं। विराम। खासकर आधुनिक तकनीक से बने एक्सप्रेस वे पर भीषण दुर्घटनाएं हो रही हैं। विराम। उत्तर प्रदेश के उन्नाव में आगरा लखनऊ एक्सप्रेस वे पर एक तेज रफ्तार बस के टैंकर से टकराने और उसमें 18 लोगों के मारे जाने की घटना इसकी ताज़ा कड़ी है। विराम। पहले भी इस मार्ग पर कई बड़े हादसे हो चुके हैं। विराम। सवाल है कि एक्सप्रेस वे पर आखिर इतने बड़े हादसे क्यों हो रहे हैं। पिछले वर्ष नवंबर में केंद्र सरकार की तरफ से जारी एक रपट के मुताबिक कोमा 2022 में देश भर में हुई कुल सड़क दुर्घटनाओं में से 32.9 फीसद एक्सप्रेस वे पर हुई और इनकी वजह तेज रफ्तार थी। विराम। दरअसल कोमा एक्सप्रेस वे पर दिन प्रतिदिन वाहनों का दबाव बढ़ रहा है कोमा ऐसे में तेज गति से गाड़ी चलाने पर दुर्घटना की संभावना हर वक्त बनी रहती है। पैरा। वैसे तो यातायात नियमों का उल्लंघन करने वालों से निपटने के लिए सख्त कानून बनाए गए हैं। विराम। मगर कोमा ये कानून तभी कारगर साबित होंगे कोमा जब प्रशासनिक तंत्र इन पर कड़ाई से अमल सुनिश्चित करेगा। विराम। अक्सर देखा गया है कि दुर्घटना संभावित चिन्हित स्थलों पर भी वाहनों की निगरानी के लिए माकूल व्यवस्था नदारद होती है। विराम। हालांकि कोमा एक्सप्रेस वे पर सीसीटीवी की व्यवस्था है कोमा लेकिन उनकी भी नियमित निगरानी किए जाने की जरूरत है कोमा ताकि दुर्घटना के संभावित खतरों को समय रहते टाला जा सके। विराम। बढ़ते सड़क हादसों के मद्देनजर एक्सप्रेस वे पर यातायात पुलिस की गश्त बढ़ाने कोमा आपात सेवा के लिए त्वरित प्रतिक्रिया प्रणाली स्थापित करने तथा कार्रवाई में देरी करने पर जिम्मेदारी तय करने का मुद्दा भी उठाया जाता रहा है। विराम।
मगर इस दिशा में कोई ठोस पहल नजर नहीं आती है। विराम। तेज रफ्तार के अलावा लापरवाही से वाहन चलाना कॉमा क्षमता से अधिक यात्री बिठाना विराम अकुशल चालक और नशे में वाहन चलाना भी सड़क हादसों का कारण बनता है। विराम। इन पर रोक लगाने के लिए पुलिस और प्रशासन के स्तर पर पुख्ता इंतजाम किए जाने की जरूरत है। विराम। व्यवस्था में खामी के लिए जवाबदेही तय करना जरूरी है कॉमा तभी सुधार की उम्मीद की जा सकती है। समाप्त। दोस्तों, इस dictation का pdf फाइल अपने Telegram channel study with HP Swami पर डाल रखा है और ऐसे ही रोजाना dictation के लिए इस चैनल को एक बार अभी सब्सक्राइब कीजिएगा।